ये वीडियो में हम प्रोबेबिलिटी के बाउंड्रीज की बात करने वाले हैं, यानी कि बाउंड्स ऑन प्रोबेबिलिटी। अब प्रोबेबिलिटी कैसे फाइंड करते हैं वो तो ऑलरेडी हमें पता है, बट यहाँ हमें प्रोबेबिलिटी की रेंज फाइंड करनी है कि पर्टिकुलर एक्स नहीं but a less than x less than b particular interval पे अगर हम वैल्यू कंसिडर कर रहे हैं तो उसकी मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी क्या पॉसिबल है एंड मिनिमम प्रोबेबिलिटी क्या पॉसिबल है। सो ये मैक्सिमम एंड मिनिमम बाउंड्री की प्रोबेबिलिटी की जो रेंज हम फाइंड करेंगे उसको क्या बोलते हैं, बाउंड्स ऑन प्रोबेबिलिटी। ठीक है, सो जो मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू है उसको हम बोलेंगे अपर बाउंड ऑफ प्रोबेबिलिटी, और जो मिनिमम प्रोबेबिलिटी की वैल्यू पॉसिबल है उसको हम बोलेंगे लोअर लिमिट या lower bound of particular probabilities. ठीक है, और इसके लिए हम जो Formula या रूल यूज करने वाले हैं वो है Chebyshev's Inequality. अब चेबीचेव्स बोल रहे हैं कई लोग, चेबाईचेव्स बोल रहे हैं, प्रोनाउंसिएशन जो आप कर रहे हो। ठीक है, ओके, सो आगे जाने से पहले आ, हमें Chebyshev's Inequality क्या है वो देखना पड़ेगा, और इनफैक्ट क्योंकि ये Formula है सो हमें याद भी रखना पड़ेगा, क्योंकि बाउंड्स ऑन प्रोबेबिलिटी के कोई भी एग्जाम्पल कैलकुलेट करना है तो ये इनइक्वालिटी क्या है उसकी Formula हमें पता होनी चाहिए, तो ही हम एग्जाम्पल कर पाएंगे। ओके, और यस, आगे जाने से पहले एक और बात कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो को मैक्सिमम शेयर करना। ओके, अब स्टेटमेंट लिख देते हैं, बहुत शॉर्ट एंड स्वीट स्टेटमेंट। ठीक है, single line. Okay, so probability of probability of, यहाँ हम रेंज देखने वाले हैं अपर लोअर, और range upper lower plus minus करना है तो हम मॉड्यूलस कंसीडर करते हैं। So probability of modulus of x minus mu, यहाँ की मीन से डिफरेंस, म्यू क्या है हमारा मीन, I think पता होगा, है ना। सो ये है वेरिएबल हमारा एक्स वेरिएबल, यस, और ये है क्या है मीन, मीन वैल्यू या मीन। ठीक है, सो उसका जो डिफरेंस होगा उसका मॉड्यूलस, और उसमें भी हमें रेंज चाहिए तो ये है बाय एटलीस्ट के सिग्मा, ये रेंज कितनी होनी चाहिए, बाय एटलीस्ट K times sigma. अब सिग्मा क्या है? वो एस डी है, हमें पता है, ये है S D standard deviation. के क्या है? वो अननोन होगा, वो हमें फाइंड करना है, उसके बाद हमें मिलेगी, है ना। So probability of modulus of x minus mu by at least k sigma. अब इसका मतलब क्या होगा वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, probability of modulus of x minus mu by at least. अब <clears throat> probability में दो वर्ड्स आते हैं, एटलीस्ट एंड एटमोस्ट। तो एटलीस्ट का मतलब क्या होता है? मिनिमम। एटलीस्ट का मतलब क्या होता है? मिनिमम, यानी कि उससे तो ज्यादा हमें कवर करना है, है ना। सो एटलीस्ट के सिग्मा का मतलब क्या होगा? मिनिमम के सिग्मा। सो के सिग्मा या के सिग्मा से ज्यादा, ठीक है। सो के सिग्मा या के सिग्मा से ज्यादा, तो इसका मतलब होगा ग्रेटर और इक्वल टू, ठीक है। सो एटलीस्ट के सिग्मा का मतलब ग्रेटर और इक्वल टू के सिग्मा होगा। ओके, सो हम इसकी बात कर रहे हैं, probability of modulus x minus mu by at least k sigma का मतलब होगा probability of modulus of x minus mu greater और इक्वल टू के सिग्मा। अब स्टेटमेंट पहले कंप्लीट कर देते हैं, तो यहाँ ऑटोमेटिकली Formula भी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। सो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? ये Chebyshev's बोल रहा है कि <coughs> वो होगी एटलीस्ट, सॉरी <coughs> एटलीस्ट तो आ गई ना, दोनों वर्ड जाता है। सो एटलीस्ट, uh, की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? So is at most, at most one minus one by k square, one minus one by k square, ठीक है। सो इसका जो आंसर मिलेगा, प्रोबेबिलिटी के बाउंड्री मिलेगी, वो क्या होगी? Utmost one minus k square. So इसका आंसर क्या मिलेगा, बाउंड्री क्या मिलेगी? One minus one by k square. But utmost word use कर रहे हैं, अटमोस्ट का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम। मैक्सिमम आंसर ये होगा, यानी कि उससे ज्यादा नहीं, उससे कम हो सकता है, है ना। सो ये या तो इससे कम, सो मैक्सिमम ये हुआ, इसका मतलब इसका आंसर मैक्सिमम इक्वालिटी या उससे लेस होगा, है ना। अब <coughs> इसको ही हम बोलते हैं Chebyshev's Inequality. बट याद रहे यहाँ हमें मैक्स आंसर मिल रहा है, ये जो आंसर होगा वो क्या होगा? मैक्सिमम। तो प्रोबेबिलिटी ऑब्वियसली उससे कम होगी या तो मैक्सिमम ये हो सकते हैं, इसलिए इसको हम बोलेंगे Formula फॉर अपर बाउंड।
अपर बाउंड, ठीक है। सो क्वेश्चन में अगर पूछा है find a probability of upper bound, तो फिर हम ये Formula यूज करेंगे। बट हमें पता है प्रोबेबिलिटी में हम ऑलवेज लेस देन को ग्रेटर देन में कन्वर्ट कर सकते हैं या ग्रेटर देन को लेस देन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। सो अपर बाउंड है तो लोअर भी हम फाइंड कर सकते हैं। कैसे, क्या लॉजिक होगा? यस, वन में से सब्ट्रैक्ट कर दो, है ना। सो वन में से अगर हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो इनइक्वालिटी ऑब्वियसली बदल जाएगी, है ना। I hope पता होगा। ओके, बट ये तो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू है, इसीलिए वन में से हम निकाल देंगे ना। सॉरी, हमने यहाँ वन माइनस क्यों लिया, अटमोस्ट थोड़ा चेंज करना पड़ा, utmost one by K square होगा। वन माइनस तो जब हम चेंज करेंगे तब आएगा। सो स्टेटमेंट में at least K sigma is utmost one by K square. So यहाँ जस्ट के वन बाई के स्क्वायर होगा। फिर जब हम लोअर में कन्वर्ट करेंगे ना, तब वन में से निकालेंगे, तब one minus one by K square करेंगे। <coughs> Okay, so yes, upper bound होगी one by K square. So ये प्रोबेबिलिटी की वैल्यू है, याद रहे। ये जो ब्रैकेट में है वो वेरिएबल है, हाँ ये वेरिएबल है पूरा, और ये वेरिएबल की प्रोबेबिलिटी ये है। सो प्रोबेबिलिटी को हम वन में से निकाल सकते हैं, तो इसको हम वन में से निकालेंगे तो अपर की जगह लोअर हो जाएगी, बट यहाँ अगर वन में से निकाल रहे हैं तो ये बदल जाएगा, है ना। अब ये ग्रेटर और इक्वल टू है, उसकी जगह क्या हो जाएगा, जस्ट लेस देन, पता है ना। सो, हाँ, यहाँ वन में से निकालना होगा, यहाँ वन में से नहीं निकाल सकते। अब ऐसा क्यों, तो उसके लिए थोड़ा सा जस्टिफिकेशन कर देते, बाद में हम स्टेटमेंट में जाएँगे, ठीक है। अब यस, एक छोटा सा एग्जाम्पल ही लेते हैं, चलो बाद में हम वेरिएबल में जाएँगे। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर ऐसा लिखता हूँ two is less than five, but obvious सबको पता होगा ये सही है। बट जब हम किसी नंबर में से इसको निकाल रहे हैं, है ना, तो फिर इनइक्वालिटी बदल जाएगी, या जस्ट कॉमन नेगेटिव से मल्टीप्लाई करेंगे तो बदलेगी, पता है ना, है ना। दोनों साइड नेगेटिव से मल्टीप्लाई करो तो ऐसा होगा minus two is greater than minus five, समझ में आ रहा है।
और दोनों साइड टेन में ऐड करो। अब ऐड करने से तो कुछ नहीं होगा, सब्ट्रैक्ट करोगे तो ही इनइक्वालिटी बदलेगी, ऐड करने से कुछ नहीं होगा। So ten minus two is greater than ten minus five, यानी कि दोनों साइड में टेन ऐड कर रहा हूँ, है ना। और हमें पता है टेन माइनस टू एट होता है, greater than ten minus five five होता है, तो ऑलवेज ट्रू, ठीक है। सो किसी भी नंबर, किसी भी इनइक्वालिटी में अगर हम सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं तो इनइक्वालिटी बदल जाएगी, that's it, ठीक है। ओके, सो यहाँ भी हम ऐसा कुछ कर रहे हैं, सब्ट्रैक्शन, एग्जैक्ट सब्ट्रैक्शन तो नहीं कर रहे बट <clears throat> दोनों साइड वन में से अगर निकाल देते हैं तो क्या होगा। तो <clears throat> एक और चीज़, आगे जाने से पहले एक और चीज़, फॉर एग्जाम्पल <clears throat> कोई भी वेरिएबल ले लो, तो x greater than a plus x less than a, है ना, probability of x greater than a plus probability of x less than a क्या होगा, कोई बता सकता है? X मैं uh, उसको और समझना है तो मैं लाइन भी लिख सकता हूँ यहाँ, लाइन, है ना। सो यहाँ सपोज हमारा a है, so x greater than a का मतलब क्या होगा, इस साइड की प्रोबेबिलिटी, और x less than a का मतलब क्या हुआ, इस साइड की प्रोबेबिलिटी। यानी कि ये दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो पूरी की पूरी टोटल प्रोबेबिलिटी हो जाएगी, और वो तो क्या होगा, वन, ठीक है। सो अगर हम आ, किसी एक में तो ए रखना पड़ेगा, सपोज मैं यहाँ वन रख रहा हूँ तो यहाँ इक्वल टू यहाँ नहीं रखेंगे, या फिर यहाँ इक्वल टू रखेंगे तो यहाँ नहीं रखेंगे, किसी दोनों में से किसी एक में इक्वल टू रखना पड़ेगा। ओके ओके, सो ये ध्यान रहे, है ना, इसका यूज हम आगे करेंगे। ओके, अभी मैं जा रहा हूँ अपर बाउंड के, सॉरी अपर बाउंड तो हमारे पास है, अभी मैं जा रहा हूँ लोअर में, है ना। तो लोअर में फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, जस्ट सब्ट्रैक्शन करेंगे दोनों साइड वन में से। ओके, सो मैं यहाँ दोनों साइड वन में से सब्ट्रैक्शन कर रहा हूँ, ध्यान रहे। So one minus probability of modulus of x minus mu greater और equal to k sigma less और इक्वल टू नहीं, अभी क्या हो जाएगा, ग्रेटर और लेस और इक्वल टू है ना, तो यहाँ ग्रेटर हो जाएगा, हाँ, क्योंकि हम सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं, ध्यान रहे किसी नंबर में से सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं, सो लेस देन का हो जाएगा ग्रेटर देन। ओके, सो यहाँ लेस देन और इक्वल टू था तो यहाँ हो जाएगा ग्रेटर देन, और यहाँ वन बाई के स्क्वायर था उसकी जगह one minus one by k square. I hope ये समझ में आ रहा होगा। दोनों साइड को हम वन में से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं इसलिए ये साइन बदल जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ डिस्क्रिप्शन है है ना? सो लेस देन को हम ग्रेटर देन कर देंगे अगर हम किसी नंबर में से निकाल रहे हैं सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं तो। प्लस कर रहे हैं तो नहीं हाँ सब्ट्रैक्शन करेंगे तो ही बदलेगी। और यहाँ हम वन में से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं दोनों साइड है ना? इसीलिए इनइक्वालिटी बदल जाएगी। ओके अब हम यहाँ आ जाते हैं। देखो, अगर हम वन में से इसको निकाल दे ग्रेटर और इक्वल टू साइन है ना? सो एक्स ग्रेटर और इक्वल टू को हम वन में से निकाल दे, यानी कि इसको अगर हम साइड ट्रांसफ़र करें सो, यहाँ हम क्या लिख सकते हैं? One minus probability of x greater than equal to a तो उसका आंसर क्या होगा? Yes less than so greater than और इक्वल टू की जगह क्या हो जाएगा? लेस देन I hope समझ में आ रहा होगा। जस्ट हम इसको साइड ट्रांसफ़र कर रहे हैं। So one minus this equal to this है ना? सो, यहाँ हम लिख सकते हैं one minus this equal to probability of modulus of x minus mu greater than और इक्वल टू जगह हो जाएगा लेस देन ठीक है? और यहाँ तो कुछ हम कर नहीं रहे हैं। So one minus k square one upon one minus k square as it is इसको हम बोलेंगे लोअर लिमिट क्योंकि ये ग्रेटर देन का मतलब है कि ये मिनिमम वैल्यू है। प्रॉबेबिलिटी हमारी प्रोबेबिलिटी इससे तो ज़्यादा ही होगी। तो ये मिनिमम वैल्यू है, इसलिए हम उसको बोलेंगे लोअर बाउंड लोअर बाउंड ठीक है? तो जब भी प्रोबेबिलिटी में वर्ड प्रॉब्लम में फाइंड अपर बाउंड लिखा है तो ये Formula यूज़ करेंगे। और फाइंड लोअर बाउंड किया है तो ये Formula यूज़ करेंगे। बट ध्यान रहे, हम दोनों याद नहीं रखेंगे अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो। हम जस्ट अपर बाउंड ही याद रखेंगे। Probability of modulus x minus mu greater or equal to k sigma is less than or equal to one by k square upper की याद रखेंगे और अगर लोअर चाहिए तो हम वन में से यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ इनइक्वालिटी बदल देंगे। ग्रेटर और इक्वल टू की जगह जस्ट लेस देन कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक याद रह जाएगी। दोनों याद नहीं रखना है। ठीक है? Try to remember this one okay ठीक है? ओके सो इतना काफ़ी है एग्जाम्पल करने के लिए। सो, कोई भी अपर बाउंड या लोअर बाउंड प्रोबेबिलिटी का सम करना है तो आराम से हम कर सकते हैं। ठीक है? सो यहाँ मैं एग्जाम्पल कवर नहीं कर रहा हूँ बट यस नेक्स्ट वीडियो में हम एग्जाम्पल देखेंगे एक दो एग्जाम्पल्स ओके सो यस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।